तो जैसा आप लोग डिमांड कर रहे थे कि बुद्धेश्वर के पास अच्छे प्लॉट्स दिखा दीजिए गेट लगा हुआ है गेटर सुसाइटी है घर बहुत सुंदर सुंदर इस प्लॉट्स में बने हैं जैसी बी वगरे चल रही है उस तरफ भी पूरा डेवलोपमें सिंपली शिल्पी मैं हूँ शिल्पी तो जैसा आप लोग डिमांड कर रहे थे कि बुद्धेश्वर के पास अच्छे प्लॉट्स दिखा दीजिए तो पहले भी आप इन प्लॉट्स को देख चुके हैं तो चलिए आज यहां पे क्या डेवलोपमेंट है क्या इनका नया भ है मेरे पीछे ही देख सकते हो काफी खुबसूरत सा घर बना हुआ है यहां पे कंस्रक्शन का काम शुरू हो गया है बहुत सारे लोगों ने यहां पे प्लॉट की बाउंडरी वगरे करा रखी है एंड काफी डेवलप सुसाइटी है सारी चीजें जो भी आपको चाहिए इ लोकेशन क्या है वेलकम अनिदी जी अनुट जी तो चली लोकेशन समझाते है यहां पे लोकेशन क्या है बुद्देश और मंदिर सद्शियोभी आते हैं इसार चौडाहे से महान डोड काकूरी मोर परता है वहीं से एक किलो मेटर पर साइड है और यह दसेहरी दोड़ा ज और का अचछे से सम्झा देते हैं ये गेटेट कॉलोनी हैं अप सामने देख रहे हूं और ये जो रोड है ये इसको क्या बोलते इस और नेजी बताएं दसेहरी रोड माम ये दसेहरी रोड जो कि डैरेक्ट ये इस तरफ कहा हां कनेक्ट होती पांड करों यह माम काकोरी रोड से आया हुआ है और हर्दोई रोड पर जाके निकला है काकोरी मोड से चलिए तो यह रोड जैसा निधी जी ने बताया कि यह काकोरी चौराहे से ना जी काकोरी मोड चौराहे से आता है और इस तरफ यह हर्दोई रोड पर जाके निकला हर्दोई रोड य जो लखनव का फेमस शिव जी का बुद्धेश्वर मंदिर है, वो यहाँ से धाई किलोमेٹर की दूरी पे जी माँ तो जो लखनव से बाहर के लोग हैं जिनको नहीं समझ में आता है कि बुद्धेश्वर मंदिर से क्या है है location तो उनके लिए हम लोग आगे हैं आगरा एक्सप्रेस वे पर आभी खड़े हूं है आगरा में से कितना धूर पड़ता है एक्सप्रेस वे मतलब अभी तक का देश का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे है जहां से आप आगरा दिल्ली बहुत साथी जगे जा सकते, यहां से जस देड़ किलोमेटर की दूरी पे जे प्लोट्स हैं, रेजिडेंशियल प्लोट्स हैं, गेट लगा हुआ है, गेटर सुसाइटी है, घर बहुत सुन्दर-सुन्दर इस प्लोट्स में बने हैं, अंदर तो लोग घर हैं, बाहर भी मैं आपको थोड लाइन से घर बन रहे हैं, इस तरफ भी काफे सुन्दर-सुन्दर घर बन गये हैं, आस पास पूरे घर बने हुए हैं, लक्षमी फॉर्मेसी कॉलेज भी आपको इस तरफ मिल जाएगा, तो यह इनका पूरा ही है, यहां पर थोड़े से आपने बताया था है, अपने बताय हैं, इस टार्टिंग में आपको थोड़े कॉमर्शियल के प्लॉट्स भी मिल जाएंगे, जो गवर्मेंट की तरफ रोड गई है, तो चलिए हम लोग अंदर की तरफ आ गये हैं, हर तरफ आप देख सकते हो, इस सुसाइटी में लगभा कितने घर बन चुके हैं, बारा से कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन हैं, कुछ बिलकुल बन गये हैं, तो मतलब बारा से पंदरा घर यहां पर बन चुके हैं, और इनका कुछ नया पैच आया है, कुछ पीछे की तरफ आया है, एंड कुछ इस तरफ आप देख सकते हो, जैसी भी वगएरे चल रही है, उस तरफ पूरा डेवलपमेंट का काम स्टार्ट है, एंड एमिनिटी इस की बात की जाये, तो क्या देने वाले होगा, पच्छेस फिट की रोड है मैम, रोड लाइट नाली, यह सारी चीज़े मिलेंगी, बाकि यह गेटर सोसाइटी रहेगी है, हमारी पूरी CCTV कैमरा, गाड की की स्कूल यहां पर लेकिन बाकि और कोई स्कूल यहां पर है तो वो सब कितनी दूरी पर हैं, मैम यही नरवना पढ़ता है, यही जमीन आती है, यहीं पर ही इसी गाहों में है, चोटे से बड़े, बाकि अगर ज्यादा बड़े स्कूल की बात की जाए तो अपना CMS हो गया सब्सक्राइब तो अब तो पर्पस से हैं कोई बी तुरंट बना के रह सकता है यहां पर सारी चीज़े उसको तुरंट प्रवाइट की जाएंगे तो मतलब काफी सारे स्कूल है राजर जिपूरंबाला जो सीमेस है जो एक अच्छे स्कूल की बात की जाएंगे लेकिन एक अच्छा स्कूल अगर देखा जाए तो यहां से साड़े चार किलोमेटर की दूरी पर मिल जाएगा आपको जैसे जैसे डेवलेमेंट होगा और भी अच्छी चीज़े आती रहेंगी यह बता है आउटर रिंग रोड यहां से कितना दूर पड़ जाएंगे आप सबको पता है आउटर रिंग रोड लखनों में आप बाहरी बाहर कहीं भी जवा सकते हो आपको लखनों की में ट्रैफिक में आने के जरूरत नहीं है आउटर अग़ेति लोगों रहेंगे तो किस तरीके के लोगों पर प्लॉट ली है काफी अच्छे लोग हैं जदातर गौर्उरमne वाले है इस साइड पे दो रास्ते हैं यह वाला है आपके राश्त आया में थी स्विट का अपड़ ऊंधर से दीचा है घर वाला घर यह नवह था तो काफी अच्छे-च्छे डॉक्टर्स वगेरे ने भी यहां पर प्लॉट वगेरे ले रहे हैं पॉजी है और पुलिस में हैं वह भी हैं अच्छे लोग हैं ज्यादा तर यहां पर प्लॉट बड़े ही विके हुए हैं तो यहां पर प्लॉट लिया तो लोगों ने प्लॉट लिये तो लोकैलेटी की बात करें तो लोकैलेटी भी अच्छी है आप पो अच्छी मिलने वाली है आप आजाएंगे हमारी साइब चल के आपका सेकेंड पैच जो इस तरफ आया है वो भी दिखा देते हैं तो यह फेस्टू फेस्टू क्या है मतलब उसी फेस्टू कुछ इंटिग्रेटेट तो नहीं है नया पैच है मतलब उसमें ज्यादा तर सोल्ड आउट है इसमें कु दो एंट्री मिलेगी इस तरफ गवर्मेंट की आपको सामने रोड दिखेगी गवर्मेंट की रोड आ रही है इस तरफ और पूरा इनकी सुसाइटी पाउंटरी वॉल से कवर रहेगी धीरे-धीरे आगे extension होते जा रहा है तो यहां भी ऑल्रीडी जैसा मैंने बोला था ना अभी रोड इनकी डामर पढ़ जाएगी बहुत जल्दी और यह देखे घर बन रहा है पीछे लाइट वगेरे सारी चीज़े यहां पर आ गई है तो में जैसे मतलब लाइट और क्या क्या है यहां पर लाइट सीवर क्या क्या देने वाले नहीं सीवर नहीं है नगर भी प् आपको तुरंट बना के रहना चाहते हो तो सारी चीज़ें आपको यहां पर तुरंट मिलेंगी नगर निगम में आ चुका है तो अल्रीड नगर निगम वाले खुदी डैवलब करते हैं हमारी सामें आलंबाग की नहर से कनेक्ट एक नहर आई हुई है अभी फिलाल तो उस प्लॉट्स मिलेंगे क्या जी मैं कॉर्णर के इसमें भी है एक निव साइड हमारी कॉमर्सियल के परपस से अगर कोई चाहे है चलिए तो अभी कॉर्णर के प्लॉट्स एविलेबल है अहां पर एंड मिनिमम प्लॉट साइज और रेट बताओ मिनम प्लॉट मैं आप आपका बजट कम है आप चोटा घर बनाके रहना चाहते हैं 500-600 स्कॉर फिट का तो वो भी आपको मिल जाएगा गेटर सुसाइटी में ऐसा चोटा प्लॉट मिलना इजी नहीं होता है तो आपको यहां पर चोटा प्लॉट भी मिल जाएगा और 1350 का रेट है हमारी ओडियंस प्लॉट बुक करिए अपना घर बन बाइए बाकी वीडियो को शेर कर दीजे पता नहीं किसकी हेल्प हो जाए कौन प्लॉट देख रहा है तो वीडियो शेर करना मत भूलिएगा लाइक कर दीजे चैनल सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहें और मैं मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाई